lakhimpur हिंसा केस में गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा को हाई कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए जमानत दे दी है जहा मामले की सुनवाई तो पहले ही पूरी हो चुकी थी, लेकिन उम्मीद है कि जल्द ही आशीष मिश्रा जेल से बाहर आ सकते हैं। लखीमपुर हिंसा केस में उत्तर प्रदेश SIT ने हाल ही में 5000 पन्ने की चार्जशीट दाखिल की थी. चार्जशीट में एसआईटी ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा को मुख्य आरोपी बताया था. इतना ही नहीं, एसआईटी के मुताबिक आशीष घटनास्थल पर भी मौजूद थे. एसआईटी ने अपनी जांच में लखीमपुर हिंसा में आशीष मिश्रा के असलहों से फायरिंग की पुष्टि की थी और आशीष मिश्रा की रिवॉल्वर और राइफल से भी फायरिंग हुई है. एसआईटी ने चार्जशीट में आशीष मिश्रा और अंकित दास के लाइसेंसी असलहा से फायरिंग की बात भी कही है, जबकि आशीष मिश्रा ने कहा था कि 1 साल से उनके असलहों से कोई फायरिंग नहीं की गई है. वहीं पुलिस ने बैलिस्टिक रिपोर्ट के आधार पर फायरिंग की पुष्टि की थी. 3 अक्टूबर 2021 को लखीमपुर के तिकुनिया में हुए हिंसा में 8 लोगों की मौत हो गई थी, जहां आरोप है कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा उर्फ मोनू ने अपनी जीप से किसानों को कुचल दिया. इसके बाद गुस्साई भीड़ ने आशीष के ड्राइवर समेत 4 लोगों की हत्या कर दी थी. वहीं विपक्ष लखीमपुर हिंसा को लेकर लगातार केंद्र सरकार पर निशाना साधती नजर आ रही है और साथ ही विपक्ष केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा को भी कैबिनेट से हटाने की मांग करता आ रहा है. लेकिन अब चुनाव के बीच में आशीष मिश्रा को जमानत मिली है. ऐसे में यह देखना दिलचस्प होगा कि विपक्ष अब इस मुद्दे को कैसे भुनाता है.